लोकसभा चुनाव के समय से ही jdu के पराभव की भविष्यवाणियां लोग करते रहे। हालांकि चुनाव परिणाम से jdu ने यह साबित कर दिया कि दिए का तेल अभी खत्म नहीं हुआ है। राजद से अधिक सीटें लाकर jdu ने यह भी साबित किया कि विधानसभा चुनाव में तेजस्वी यादव का सीएम बनने का सपना अधूरा रह जाएगा। jdu ने बीजेपी को भी साफ संदेश दे दिया कि उसे कम आंकना बीजेपी की भूल है। पर jdu का ये जलवा कब तक रहेगा, ये दिख तो रहा है, पर किसी की समझ में नहीं आ रहा। राजद नेता और बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव लगातार ये बात कहते रहे हैं कि nitish kumar अब थक गए हैं, उनसे बिहार नहीं संभल रहा। नीतीश की उम्र को लेकर भी लोग प्रतिकूल टिप्पणी करने से बाज नहीं आते। जनसुराज के संस्थापक प्रशांत किशोर तो jdu के खत्म होने की उल्टी गिनती गिन रहे हैं। वे कहते हैं कि आगामी विधानसभा चुनाव में jdu 20 सीटों से भी कम पर सिमट सकता है। jdu के कमजोरी के आकलन का आधार इसके सर्वे सर्वा nitish kumar की उम्र और अस्वस्थता है। पर ऐसा सोचने वाले भूल जाते हैं कि नीतीश ने 4 महीने पहले ही लोकसभा चुनाव में अपना जलवा दिखा दिया है। लोकसभा चुनाव में तमाम कोशिशों और मजबूत गठबंधन के बावजूद राजद को 4 सीटों पर जीत मिली। 23 सीटों पर लड़ने वाले राजद की उम्मीदवार लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य चुनाव हार गई। लालू राबड़ी ने सिर्फ रोहिणी के लिए ही चुनाव प्रचार किया था। इंडिया ब्लॉक ने रोहिणी को जीत दिलाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। दूसरी ओर 16 सीटों पर लड़कर nitish kumar की पार्टी jdu ने 12 सीटें जीत ली। nitish kumar के चेहरे का ही ये कमाल रहा। nitish kumar के विरोधी भले उनकी ताकत का अंदाजा नहीं लगा पा रहे, लेकिन फिलहाल बड़ी पार्टी होने के बावजूद बीजेपी उन्हें कमजोर समझने की भूल नहीं कर रही। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव में भले उन्हें एक सीट कम देकर बड़ा भाई बनने की कोशिश की, लेकिन nitish kumar ने उसे भी एहसास करा दिया कि jdu बड़ा नहीं लेकिन बीजेपी की बराबरी में तो खड़ा हो ही सकता है। उसके बाद से बीजेपी अगली बार भी nitish kumar के नेतृत्व में ही विधानसभा चुनाव लड़ने की रट लगाए हुए है। नीतीश को दावा करने की जरूरत भी नहीं महसूस हो रही है। jdu के दिन लदने की बात कहने वालों की दो ही दलीलें हैं। अव्वल, nitish kumar उम्र के उस पड़ाव पर पहुंच गए हैं जहां से आगे की राजनीति लोगों के लिए आसान नहीं होती। उम्र जनित अस्वस्थता भी है। दूसरा बड़ा कारण jdu में सेकंड लाइन का न होना है। नीतीश ने सेकंड लाइन की कभी जरूरत ही महसूस नहीं की। कुछ चेहरे jdu में सेकंड लाइन के आए भी तो उन्हें नीतीश ने ठिकाने लगा दिया। ऐसे लोगों में आरसीपी सिंह और प्रशांत किशोर के नाम लिए जा सकते हैं।
ललन सिंह पार्टी में नीतीश के बरक्स खड़ा हो सकते हैं, लेकिन अभी तक उन्हें पार्टी में ऐसा कोई रुतबा हासिल नहीं है। यही वजह है कि तेजस्वी और प्रशांत किशोर को लगता है कि 2025 तक JDU नेता के अभाव में बिखर जाएगा। बहरहाल आपका इस खबर पे क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।